अलो द्वरोन बार ना विद्ध्यार्थी मित्रो ओम ग्रूप ओफ स्कूल राजुला कुमभार याथी अजे श्रीवास्तो भायलोजे शिक्षक ओनलाइन अभ्यास्मा आपनू आर्देख स्वागत करूछुं। गई काले तमने में गुजकेट अने नीट नी तयारी माटे लगबग 115 जेटला MCQ मूख लिया जे तमे लोको ये जोया हाशे वी आशा राखूं। अने ये दरेकना जवाब लगवा माटे प्रहत्ना करे वाशे। आज हे MCQ मूख लिया तमे लोको ये भर्याशे केटला साचा छे और केटला खोटा। येनू तारण काड़ों माटे एक बे दिवस माँ हूँ एना बदाय जवाब छे ये तमने मोकली आपिस। ये तमे ये माँ जो जो के तमे ये माँ धी केटला साचा केरया और केटला खोटा पड़या। तो फरीत येनू अभ्यास करवो जेती करीने आपने गुज केट मां और नीट मां फाइदो थाए। आजे आपने पराग्रजनी रचना विशे अभ्यास करीशू अने तेमा नर जन्यू जनक नो विकास केविनी ते थाए ए समझवानू प्रेत न करसूं। गईकाले अपने पराग्रज एटले के लगुबीजानू जनन परागस से छे ए परीपक को बने त्यार बाद बीजानू जनक पेशी ना कोशो ए अर्दिकरण पामिने लगुबीजानू चतुस्क के पराग चतुस्क नो सर्जन करे। त्यार बाद ते परिपको थाए, सोस्क बने, अने एक बिजाती छूटा पड़े, ये आपने गईकाले जोईू, आजे आपने पराग्रज नी रचना अने नर्जन्यु जनक न विकास नी विशे माहिती मेलविये, तो पराग्रज ए, नर्जन्यु जनक अवस्तानु प्रती निद्धित्व करे छे, के जे लगोबीजानु दानीमा अवेला होई छे, जासुद ना के अंञ्य कोई पुष्पना खुला पराग्रजने सपर्स करता, आंगलियों उपर पराग्रज नों पाउडर जोओ मले, तो लाल कलर नू जे जासुद नी कलर होई, लाल कलरनू मनू के जासुद नो फूल होई, तो एना दल पत्र नी उपर तमें जोसो तो पीडा आकार नी एक डांडी जेवो भाग जेशा देखा से ए पीडा रंग छे ए विजू कसु नती पण परागरज छे ए परागरज ने तमें सपर्स करो एटले ए आंगली मा चोटी जाए ए पावडर जेवो बिल्कुल जीन होई ना जीना जीना कणु जीवो होई एले हाथ मा जोवा मले अवे एने आपने स्लाइड मा के स्लाइड नी उपर मुकी ने सुक्स्म दर्सरक यंत्र नीचे अहलोकन करिये तो आपने परागरज तेनु कद आकार रंग अने रछना वगेरेमा बिन्नता जोव मले जुदा जुदा पुस्मनी तमे परागरज भीगी करो तो एनो कद जुदो होई आकार पन जुदो होई एन रंग पन जुदो होई अने नी रच्ना पुण चुदी जोवा मुले अवे पराग्रजनी रच्ना कैया प्रकार्नी होई छे ये आपने जोई ये तो सामने रिते पराग्रज छे ए गोळाकार होई छे जे 25 थी 50 माइक्रो मिटर छे ए व्यास धरावे छे जार ए पराग्रज 20 तरी दिवाल धरावे छे एटले पराग्रज छे एन यंदर बे दिवालनू स्तर होई छे एक बाहर नुझे आवरण छे ए सकत होई छे अने तेने आपणे बाहियावरण तरीके उलोखिये छे अने जे स्पोरो पोलेनिननू बनेलू होई छे ते स्पोरो पोलेनिननु बनेलू होई छे, अने ते खुबज प्रतिरोधक कार्बनिक द्रव्यनु बनेलू होई छे एले पराग्रचे ए दुईस्तरी छे, जेमां बहर्नूस्तर छे ने आपने बायस्तर तरीके ओलखिये, के बायावरण तरीके ओलखिये, के जे छे ए स्पोरो पोलेनिन नामनु एक कार्बोदित के कार्बनिक द्रव्य छे, एनू बनेलू होई छे आज एक आर्बनिक द्रव्य छे, ए खुब प्रतिरोधक छे, एटले के, ते उच्चा तापमान, के जलद एसीड के बेज सामे पन टकी सके छे जो आ पराग्रज ने आपने तड़का मा मुंकिये, उँचा तापमान मा मुंकिये, के जलद एसिड होई, के बेज होई, ए मा मुंकिये, तो पण ये नी उपर कोई असर थती न थी, ते मज उच्छे चको छे ए स्पोरो पोलिन ने पण अवनत करी शक्ता न थी, अवनत एटले पाचन, एटले के उच्छे चक छे ए आने स्पोरो पोलिन ने कसा प्रकार नू नुक्सान करी सक्ता न थी, के पाचन करी सक्ता न थी, के तोड़ी सक्ता न थी, आ बायावरण छे एटलू मजबूत होई छे, के सकत होई छे, हवे परागरजना बायावरण मा जिया स्पोरो पोलिन ने गेर हाजरी होई, त्या अगल छिद्र छे एस पस्ट जोवा मले, जेने आपने जनन छिद्र तरीके उड़किये छिए, यले बायावरण छे ए बरागरज उपर सलंग आवरण बनावतो न थी, पन वच्मा वच्मा क्याक याक ए गेर हाजर होई छे, जेने आपने जनन छिद्र तरीके उड़किये छिए, वैस पोरो पोलिन ने हाजरीना कारने परागरज चे ए अस्मियो शरूपे संग्राहिला होई छे, आज पोरो पोलिन ने हाजरीना कारने परागरज चे ए वर्षो सुधी, एने कोई असर न थाए, क्यमके ए प्रती रोधक ता धरावे छे, एले उच्चु तापमन होई के एसिड ना के बेज ना संपर्क मा होई तो पण एनने कही थाई नी, बार नू पड एटलू सक्खत होई, एटला माठे ए असमीना स्वरूप माँ पण संग्राहिल होई छे, परागरज ना अंदर ना आवरण ने आपने अंत आवरण तरीके ओड़किया छे, जे सेलिलोस नू बनेलू एक सलंग आवरण छे, तो अहीं आपने खास नोंद करवी, के बाई आवरण छे, एस पोरो पोलिनिन नामना एक कार्बनिक द्रव्यनू बनेलू छे, जारे परागरज नी अंदर नू आवरण छे, के जे ने आपने अंत आवरण तरीकी ओड़किये छे, ते सेलिलोस नू बनेलू एक सलंग आवरण छे, अवे परागरज मा नर जन्यू जन्नन नों विकास, तो परागरज नों कोश रस, ए रस स्तर्थी घेराईलो होई छे, जारे परागरज परिपक्व बने, त्यारे ते बे कोशो, एटले के वानस्पतिक कोश अने जनन कोश धरावे छे, अई खास नोंद करवी, के जारे परागरज छे एट परिपक्व थाए, त्यारे ते बे कोश धरावे छे, जे माथी एक छे एट वानस्पतिक कोश अने बीजो छे एट जनन कोश, हवे वानस्पतिक कोश छे, जे मोटो अने विपुल खोराक, मोटी मात्रामा खोराक संग्रहित अने मोटू और निमीत आकारनू कोश केंद्र धरावे छे, तो निचेनी आकरूतिमा तमें जोशो, तो तेमा तमने बे कोशो देखासे, एक नानो कोश अने बीजो छे एट मोटो कोश, जेने आपने वानस्पतिक कोश अने जनन कोश तरीके उड़किये छे, तो वानस्पतिक कोश छे, ए मोटो विपूल प्रमाणमा खोराग संग्रहित करे, अने मोटू और निमीत आकारनू कोश केंद्र धरावे छे, जारे जनन कोश छे, ए प्रमाणमा नानो होई छे, अने वानस्पतिक कोश ना कोश रसमा तरतो होई छे, ते घुट, घट, कोशरस अने कोशकेंद्र धरावतो त्राक आकार्नों कोश होये छे साइट टका थी वदू आवरत बीजदारियो पराग्रज छे ए द्वी कोशी अवस्तामा मुक्त थाये छे एटले आपने जोव मलती लगबग बदेज आवरत बीजदारीमा साइट टका जिटला आवरत बीजदारीमा पराग्रज छे ए द्वी कोशी अवस्तामा मुक्त थाये छे द्वी कोशी एटले कव वानस्पते कोश अने बीजु छे ए जन्नकोश एम द्वी कोशी अवस्तामा मुक्त थाये छे जारे बाकिनी जातियों मा पराग्रज मुक्त थाये ते पहला ते त्री कोशी अवस्ता धरावे छे जन्नकोश समभाजन पामी बे नर जन्यू अथवा तो पू जन्यू सर्जे छे अने घणी जातियों नी पराग्रज घणा लोकों मा तिव्र एलर्जी अने स्वास वाहिकानी यात्ना प्रेरे छे अथवा तो करे छे जन्यूसरी ने स्वासन मार्ग संबंदीत रोगों जेमके अस्तमा ब्रोंकाइटीस वगेरे थाये छे आया एक नौधा पीछे जे मा आयात करेला घणी साथे असुद्धी तरीके गाजर घास जेने इंगलिस मा पार्थेनियम के केरट ग्रास के वाई ये भारत मा प्रवेशलों जे सर्व व्यापी छे अने पराग्रज नी एटले के गाजर घास नी जे पराग्रज छे ए सामन मनुष्य मा एलर्जी प्रेरे छे हवे पराग्रजनी निपज अने तेमना उप्योग विशे आपने माहिती मेडविये तो पराग्रज ए पोषक तत्तो थी सम्ब्रुद्ध छे हालना वर्षों मा पराग्रजनी गोडियो टैबलेट्स ए पूरक आहार तरीके उप्योग मा लेवानी प्रथा छे जे मोटे भागे पस्चिमी देशों मा पराग्रजनी प्यदासो गोडी एटले के टैबलेट्स अने सिर्पना स्वरूपे बजार मा उप्लब्द छे हवे पराग्रजनों वप्रास करवा थी रमत्वीर अने रेस मा भागलेनार घोड़ाओ ए एलोको ना देखाव मा एटले परफ़मंस मा आउट्पूट मा ए वधारों करे छे जेना काणे पराग्रज छे के अत्वा पराग्रजनी जे निपोजो छे के जे टैबलेट्स ना कैप्सुल ना के सिर्पना फों मा होई ए आ लोको ले छे के जे थी एलोको पोतानू देखाव छे ए वधारे सारों करी सके हवे पराग्रजनी जिवित्ता विशे जणाओ एटले खे पराग्रज छे ए परागा सहिव पर्थी छुट्टी पड़े त्यार बाद ए केटला समय सुधी ए जिवित्त रही सके एनी विशे आपड़े माहिती मेलविये तो पराग्रज परागा सहिमाथी मुक्त थाए अने जो फलनमा भाग लेवानी होई तो तेवनी जिवित्ता गुमावाई तेपैला तेमनू परागाशन परस्थापई थवू ए बउजरूरी छे पराग्रज नी जिवित्तानो समय गाळो भिन्दता दर्शावे छे एटले के दरेक वनस्पतिनी पराग्रज नी जिवित्ता छे एनो समय गाळो छे ए अलग अलग होई छे अने तेक कैंक अंशे प्रवर्तमान तापमान अने भेज उपर आधारित होई छे केटलाग धान्य जेवा के गउं अने चोखाना पराग्रज मुक्त थाया पछी 30 मिनिट माज ए पुतानी जिवित्ता गुमाई दे छे अने रोजे सी के लेग्यूमिने सी के सोले ने सी कूलना सब्भ्यों मा तेनी जिवित्ता मैनाव सुधी रह छे मोटी संख्यानी जातियो पराग्रज ने प्रवाही नाइट्रोजन मा संग्रहित करी सकाई छे अटले के गणी बदी जातियो एवी छे के जेनी पराग्रज ने प्रवाही नाइट्रोजन मा संग्रहित कर्वामा आवे छे ए प्रवाही नाइट्रोजन छे ए एकसो ने माइनस एकसो ने छन्नू सेल्सियस इनू तापमान होए छे के ए तापमाने कणी बदी जातियो नी पराग्रज ने एमा संग्रह कराई छे आ संचित पराग्रज नो उप्योग पराग्निदी तरीके ठाई छे एटले के बैंक तरीके पराग्निदी तरीके ठाई छे जे पाक संबर्धित कायर्यक्रों मो माठे उपयोगी बिजनिदी कायरों。 हवे आपने जायांग एटले के स्त्री केसर विशे थोड़ी की माहीती मेड़ोशू जायांग एटले के स्त्री केसर चक्र आ स्त्री केसर चक्र माटे नो बीजो सब्द छे केचे ने आपने जायांग तरीके उड़किये छिए जे मादा पुस्पन्नू प्रज्नन अंग छे स्थ्रीकेसर चक्र एकज स्थ्रीकेसर अत्वतो घंडा स्थ्रीकेसर धरावे छे एटले के स्त्रीकेसर चक्र छे एमा एकज स्त्रीकेसर होई तो एन्हें आपने एक स्त्रीकेसरी तरीकी उलखिये जारे स्त्रीकेसर चक्र पुस्पनी अंदर घणा बदा स्त्रीकेसर धरावतु होई तो एन्हें बहु स्त्रीकेसरी तरीके आपने उलखिये छे स्त्रीकेसर एकज स्त्रीकेसर धरातू होए उदारन तरीके वटाणानू पुस्प के जेनी अंदर स्त्रीकेसर छे एकज होए त्यारे तेने आपने एक स्त्रीकेसरी तरीके उड़किये छिए येटे वटाणनू पुस्प छे एनी अंदर स्त्री केसर नी संख्या एक जोई तो तमें आकृती मा जूओ तो एनी अंदर तमने एक सनंग परागवाहीनी परागसन अने पुस्पासन जेऊ देखाई के अंडासे जेऊ देखाई एक छे तो आपने एने कही सक्किये के आच एक श्री केसर दरावतू एक श्री केसरी पुस्पो जो श्री केसर एक करता वधारे होई त्यारे ते होने बहु स्त्री केसरी अने जोडाएला होई तो एने युक्त स्त्री के सरी अत्वा स्त्री के सरो मुक्त होई तो मुक्त स्त्री के सरी तरीके उड़किये छिए तमें आकृती बीमा जोसो तो तमने देखा से के स्त्री के सर्चे एक बीजा साथे जोड़ा एला छे एटला माटें आपने कई सक्किये के युक्त स्त्री के सरी बीजा साय जारे चमपानू उदारन लो इटले आकृती सी नी उदारन लो थो बहु स्त्रीकेसरी मुक्त स्त्रीकेसर उदारं तरीके चमपा हवे स्त्रीकेसरनी रचना किवी होई? तो स्त्रीकेसरनी रचना विशे जुई ये तो प्रत्यक स्त्रीकेसर छे ए त्रण भागो तरावे छे जेमके परागासन एटले सौथी उपर पची आवे परागवाहिनी अने त्यार बाद सौथी छेले नीचे बीजा से जेने आपने अंडा से तरीके उड़किये छिए एले स्त्रीकेसरनी रचना जोईए तो ए रचनाकी ने द्रस्टी ए त्रण बागमा वेचायल छे परागासन परागवाहिनी अने बीजा से जारे परागसन सुझे तो परागसन छे ए परागरज माटेनू ग्राही स्तान छे एटले जारे परागरज चे ए परागसे मती छूटी पड़े अन त्यार बाद ए परागसन एस्त्रीकेसरना परागसन एटले प्रजनन अंग सौथी उपरनो भाग जेने आपने परागसन तरीके उड़किये छे ए एनू ग्राही स्तान छे परागरज माटेनू ग्राही स्तान एटले के परागसन त्यार बाद आवे परागवाहीनी तो परागवाहीनी परागसनी नीचे आवेलो लंबायलो पातलो भाग छे सौथी निचेनों भाग जेने आपने अंडा से तरीके ओड़किये छिए तो श्त्री केसरना तलस्त फुलेला भागने बीजा से के अंडा से तरीके ओड़क्वामा आवे छे बीजा से नी अंदर बीजा से पोलाण जेने आपने कोटर तरीके ओड़किये छिए ए आवेलू छे बीजा से नी अंदर बीजा से पोलाण आवेलू छे जरायू एटले बीजा से ना पोलाण मा आवेलू छे जरायू एक एवो भाग छे के जे जरायू पर्थी महा बीजानू नी महा बीजानू धानी उद्बवे छे जेने सांबान ने रिते आपने अंडक तरीके ओड़किये छिए बीजा सेमा अंडको नी संख्या एक उदार न तरीके डांगर, घौं, केरी वगेरे जरे अंडक नी संख्या वधारे जेमके पपयू छे, तर्बू छे, के ओर्किड छे, के सिता पड़ छे, के जाम पड़ छे वगेरे वगेरे अवे आपने महा बीजानू धानी एकले के अंडक नी रचना विशे जानवानो प्रेत्न करिये अंडक ए नानी रचना छे, जे दंड वडे जरायू साथे जोडायल होए छे, जेने आपने अंड नाल के अंडक दंड तरीके ओड़ किये छिए बाजू मां आपेले आकृती मां जोओ के अंडक ए एक नानी रचना छे, के जे दंड वडे जरायू साथे जोडायल होए छे जेने आपने अंड नाल अत्वा अंडक दंड तरीके ओड़ किये छिए हवे अंडक नो दे जे भाग वडे अंड नाल साथे जोडायल होए तेने बीज केंद्र तरीके ओड़ कोमा आवे छे जे अंड नाल अने बीज केंद्र अंडक नो दे जे अंड नाल साथे जोडायल होए तेने आपने बीज केंद्र तरीके ओड़ किये छिए बीज केंद्र आ एक एवो भाग छे किये जे अंड नाल अने अंड ने जोडतो एवो भाग आम बीज केंद्र ए अंडक अने अंडक नाल वच्चे नू संगम स्थान छे दरेक अंडक एक के बे रक्ष्णात्मक आवरण धरावे छे जेने आपने अंडक आवरणू तरीके ओड़ किये छे अंडक का आवरणू अंडक वत्ता आवरणू आ अंडक आवरणू समग्र प्रदेह ने आवरित करे छे सीवाई के अंडक ना टोच ना भागे एक नानू चिद्र के बिजांड चिद्र ने आवर्तू न थी आ अंडक आवरणू छे जे अंडक ना टोच ना भागने ज्यां एक छिद्र जिवू होई छे एने आवर्तू न थी एने आपने अंडक छिद्र तरीके उड़किये छे अंडक छिद्र ना सामेना छेडे अंडक तल आवेलू होई छे तल ना भाग मा हो आतियने तल की दो अंडक तल जेने अपड़े अंडक तल नो अंडक नो तल भाग तरीके उड़किये छिए अंडक आवरणों थी गेरायल कोष्ण समूने प्रदेह तरीके उड़किये अवे छिए अंडक आवरणों थी गेरायल कोष्ण समूने प्रदेह तरीके उड़किये आवे छे आकृतिमा तमें जोसो एटले तमने ख्यालावसे के बाहिय अंडक आवरण अने बिजु छे ए अंतह अंडा कवर ए बन्ने आवरण छे ए प्रदेह ना विस्तार नेके प्रदेह ने घेरे छे प्रदेह ना कोषो विपुल प्रमाण मा संचित खोराग धरावे छे प्रदेह नी अंदर भृण पूट अथ्वा मादा जन्यू जनक होई छे एक महा बिजुणू माथी सर्जायल एक भृण पूट आवेलो होई छे अवे महा बिजानू जनन तो महा बिजानू जनन के महा बिजानू मात्र कोष माथी महा बिजानूना निर्माणने महा बिजानू जनन तरीकी उलक्वमा आवे छे अंड़क मां प्रदेहना अंड़ छिद्री प्रदेश मां सामन्यत एक महा बिजानु मात्र कोस नुँ विभेदन थाये छे तो नीचे आपेली आकृती मां तमे जोसो तो तमने ख्याल आवसे के अंड़क छिद्र छेडो एने नीचे एक कोस आपेलो छे जेने महा बिजानु मात्र कोस तरीके दर्शाविल छे महा बिजानु मात्र कोस के जेनी आजवबाजु प्रदेहना कोसो जोव मले के प्रदेहना कोसो थी ए आवरी छे हवे आ अंड़क मा प्रदेना अंड़ छिद्री प्रदेश मा सामन्रे ते एक महा बिजानु मात्र कोस नुँ विबेदन थाए छे तो आकरुती बिजी जुओ तो एनी अंदर तमे जोसो के एक कोस मा थी ए बे कोस बन्या बे कोस मांथी चार कोस बने जैने आपने के विबेदन मात्र कोस नुँ एक महा बिजानु मात्र कोस नुँ विबेदन दाए छे जे घट कोस रस अने सूस बस्ट कोस के इंदर धरावतो मोटो कोस छे महा बिजानु मात्र कोस नी अर्धी करण पामे छे रंग सुत्र नी संक्या छे ए अर्धी थाई छे परिणा में चार महा बिजानु सर्जाय छे तो आक्रूती तमें त्रीजी आक्रूती जुओ तो त्या अगर तमने महा बिजानु चतुस्क लखेलू जुओ अमल से के जे छे ए चार कोस मां कोस छे ए विबेदित थयो हवे महा बिजानु मात्र कोस अर्धी करण पामे छे अने परिणा में चार महा बिजानु सर्जर्थाय छे मादा जन्यू जन्नक नो विकास मुट्या भागनी सब पुष्पी वनस्पतियों मा चार पैकी ना त्रण महा बिजानु नास्पामे छे अने एक महा बिजानु सक्री रहे छे आ सक्री ए महा बिजानु मा थी मादा जन्यू जन्नक नो विकास थाये छे आम महा बिजानु माथी ब्रून पुट्ना निर्मानी आ पद्धती ने एक बिजानु विकास तरीके उलकिये छे अब ब्रून पिट विसे समझवन प्रेत्न करिये के सक्री महा बिजानु कोशकेंद्र समवी बाजन के समबाजन पामी बे कोशकेंद्रो सर्जे छे जे विरुद्ध ध्रू तरफ गती करे छे आम द्वी कोशकेंद्री ब्रून पुट्ना निर्मान थाये छे नीचेनी आक्रूती जोसो एटले तमने ख्याल आवसे तेने अनुशरी ने बे क्रमिक सम्म विभाजन थवा थी क्रमस चार कोष केंद्री अने पची आठ कोष केंद्री भुरूनपूट नू निर्मान थाए छे आ प्रकार्नू विभाजन चुस्त पणे मुक्त कोष केंद्री प्रकार्नू होई छे एटले के कोष केंद्र विभाजन बाद तरत ज़ कोष दिवालनू निर्मान थतू नथी आठ कोष केंद्री अवस्था बाद कोष दिवालना निर्मान ने अनूसरी ने लाक्षनिक मादा जन्यू जनक के भुरून पूट सरजाए छे आठ कोष केंद्रो पैकीना, 6 कोष केंद्रो कोष दिवाल वडे आवरिट होई छे अने कोषी जवरूप दारन करे छे जयारे बाकीना बे कोष केंद्रो जेने दुरूविय कोष केंद्र तरिके उलक्वामा आवे छे तेवो अंड प्रशाधननी हेटल मोटा केंद्रस्थ कोष मा गोठवायला होई छे बिल्कुल मध्यमा केंद्रस्थ स्थाने गोठवायला होई छे ब्रून पूट मा कोषोनी लाक्षणिक गोठवनी जोव अमले छे ब्रून पूट मा कोषोनी लाक्षणिक गोठवनी विशे माहिती आपो तो अंडक्छिद्र तरपना त्रण कोषो भेगा मली अंड प्रशाधननी रचना करे छे तो तमें आकृतिमा जोशो तो तेमा तमने जोव मल से के अंड प्रशाधन लेके एग एपरेटस एनी रचना करे छे अंड प्रशाधनमा बे सहायक कोषो अने एक छे ए अंड कोष नो समावेश थाये छे एटले आकृति तमें एनी अंदर चोथी आकृति तमें जोव तो तेमने बे सहायक कोष अने एक अंड कोष जोव मले जेने आपने अंड प्रशाधन तरीके उलकिये छिए जारे सहायक कोषो अंड कोष नी टोच तरफ एक विशिष्ट प्रकारनू स्थूलन धरावे छे जेने तंतुमें प्रशाधन तरीके उलकिये आवे छे जे पराग नलिकाने सहायक कोषो माँ पोचाडवनू कार्य करे छे त्रण कोषो अंडक तल तरफ गोठवाई छे जेने आपने प्रती ध्रुवी कोष तरीके उलकिये छिए मध्यस्त मोटो कोष द्वी ध्रुवी कोष केंदर धरावे छे द्वी ध्रुवी एटले बे कोष केंदर धरावतु आम आवरत बीजदारीनों लाक्षनिक भुरुण पूट पुक्त थाये आठ कोष केंदरी परंतु साथ कोषी रचना धरावतो होई छे आया खास नोंद करवी के आवरत बीजदारीनों लाक्षनिक भुरुण पूट पुक्त थाये त्यारे आठ कोष केंदर वाळु परंतु साथ कोषी साथ कोषनी रचना धरावे छे कोषनी संख्या साथ होई पणतु कोष केंदरनी संख्या आठ होई पची पंच्यानन महेस्वरी ए ओगणी सो पचासमा केटलिक संख्या मा महा बिजानू कोष केंदरो बुरुण पूट नू विकासमा भागले छे तेना आधारे मादा जन्यू जन्रकने मोनोस्पोरिक, बाइस्पोरिक अने टेट्रास्पोरिक बुरुण पूट मा वर्गी करुद कर्या हाता तो आजे आपने अहीं वीराम लेशू, आजे आपने पराग्रजनी रचना, तेनो विकास, पराग्रजनी निपज अने तेनो उप्योग, तेमा तेनी जिवित्ता विशे अभ्यास केरो जारे स्त्रीकेसर मा जायांग एटले के स्त्रीकेसर ना सुंसु कया-कया भागो छे अने महाबिजानु दानी नी रचनानो अपने अभ्यास केरो जेमा छेले अपने जोयूं के आवरत बीजधारी नी एक लाक्षनीक ता छे के जेनी अंदर आठ केस के अंदर जोवा मले अने एन्या साथ कोष जोवा मले आवतिकाले आपने प्राग्नेन विशे अभ्यास करीशू